अभी इसको सॉल्व करने के पहले एक दो बाप यहाँ पर अपने को समझना पड़ेगा सबसे पहला गोईंग बैक तू लीनियर एक्वेशन इन इन टू वेरेवल नॉट इन थ्री वेरेवल हम लोगों ने अभी आपको सॉल्व किया था कि लेट से अगर कोई पूछे कि 2x plus 3y equal to 5 कि इसको बोले सॉल्व करने को तो आंसर क्या देंगे हम लोगों ने बात भी किया किसका अंसर इस नॉट कैन नॉट बी डिटर्माइट इसका अंसर का infinite number of solution होता है लेकिन इसी में हम लोगों ने चेक किया अगर दो अलग अलग स्लोप वाले लाइन हो गए तो इन दोनों का unique solution मिलेगा जोगी इन दोनों को satisfy करेगा अभी infinite solution नहीं मिलेगा तो in nutshell आपको जितने variable हैं उतने solution sorry जितने variable हैं उतने equation रहने पर ही मेरे को उन दोनों उन दोनों वेरेबल का unique solution मिलेगा तो उसी idea को अगर मैं यहां पर use करूं तो अगर मेरे पास तीन वेरियेबल है इफ आई है थ्री वेरियेबल्स तो आई शुड है वापको थ्री एक्वेशन तो तीन अलग अलग एक्वेशन होने चाहिए यूनीक वैल्यूज ऑफ एक्स वाई एंज यह लैंगविज आपको पहले पकड़ना पड़ेगा तो आप बुलों के यहां पर तो आपको तीन वेरियेबल है लेकिन एक्वेशन तो सिर्फ आपको दो ही दिया है तो मैक्सिम्स्टूडेंट लोग इसका अंसर देगा चाहिए तो आपको देना चाहिए तो आपको देना चाहिए था क्यों आएगा वो देखिये लेट से इन दोने एक्वेशन को माल लो मैं आड कर दूं आड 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 इंग बोथ दो एक्वेशन आड करूंगा तो बन जाएगा यह हो जाएगा 15x माइनस 10y इस इक्वल टू 15 अगर पांच कॉमन निकाल दूं तो हो जाएगा 3x माइनस 2y इस इक्वल टू 3 यह x और y में एक आपको नया एक्वेशन आ गया इनको आड करने अच्छा लेकिन आड करने पहां सही आड करने पर देट वाला पार्ट गेट एलिमिनेट सही है त दो वेरियेवल का यह एक्वेशन हो गया और एक ही एक्वेशन है हां तो कहना इसे है यहां पर x और y के इंफनाइट आपको solution मिलेगे एक इंफनाइट solution मिलेगा तो लेकिन अभी z पर अभी उन्होंने काम नहीं किया होल्ड करो आप सब्सक्राइट से मेरे कुछ z का वैलू निकालना है अगर z का वैलू निकालना है तो इक्स और y उन दोनों को एलिमिनेट करना पड़ेगा मतला उनको कुछ भी multiply या divide करका वो cut करना पड़ेगा तो x यहां पर 6 है x यहां पर 9 इन दोनों का LCM 18 होगा तो अधर 18 बनाना है तो इंटू 3 करना है 18 बनाना है तो इंटू 2 करना है hold करिएगा तो अभी मैंने इसको 3 से multiply कर दिया तो बन गया 18x minus 12y plus 3z equal to 30 और यह बन गया 18x minus 12y minus 2z is equal to 10 अभी अगर मैं इन दोनों equation को subtract कर दो minus plus plus minus तो यह जाएगा यह भी जाएगा और यह बन जाएगा होगा 5z is equal to 20 तो z का value देख लो मिल गया z का value आ गया 4 आ गया तो even though x और y के तो infinite possibility मिल रहे थे लेकिन आपको z का unique value मिल गया गया तो अभी हाँ तो फिर से coming back to this equation up हाँ जो भी अगर तीन equation अगर तीन variable है और दो equation भी है हाँ तो आप देखते immediately मत बोलो कि answer no solution होने वाला है solution मिलेगा infinite possibility हो कहने का मतलब x, y का जो भी value लेना है लेलो आपको z का value तो चार ही रहेगा अगर चाहिए satisfy करना है चलो यहाँ सुनो वह भी satisfy कर लेता है मान लो मैंने y का value यहाँ पर 0 लिया अगर y का value 0 लोगा तो x का value 1 आएगा राइट यह करेगा satisfy अभी आप बताओ यह value x का value एक बार यहाँ डालो x यहाँ डालोगे 1 तो यह बनेगा 6 और y का value है 0 तो यह तो 0 रहेगा और z का value है चाहिए आप बोलो satisfy हो रहा है कि is it equal to 10 और नो हो रहा है satisfy इसमें भी डालोग उता satisfy होगा हाँ तो कहने का मतलब जेड का तो हमेशा value 4E रहेगा आपको जो भी कर लो लेकिन xy का value infinite possibility हो सकता है इसी के लिए इन दोनों equation का answer no solution नहीं था it was infinite solution गए I hope it's clear क्योंकि यहां पर दिक्कत होता है लोगों को हाँ और बोलोगे कि यहां पर z का answer क्यों मिल गया तो उसके पिछे भी explanation अगर और deep में जाना है तो आप बताओ x के coefficient का ratio क्या है x के coefficient का ratio है 2 by 3 और y के coefficient का ratio क्या है आपको minus 4 by minus 6 आपको वो भी 2 by 3 है इन दोनों का coefficient का ratio सेम है इसी के लिए into 3 और into 2 करने पर x वाला part eliminate और y वाला part eliminate हो गया इसी के लिए मैरे को z का value मिल गया है तो answer infinite solution था और हमेशा नहीं मिलेगा गाई यह मैंने एक example लिए दूसरा example लूँगा आप वहां पर देखना कि वहां पर क्या होगा हां तो आई होप यह पहला example clear है एक दूसरा example देखते हैं उसी idea को emphasize करने के लिए अगें तीन वेरेबल है और सिर्फ दो equation दिया है तो अगें मेरे को plus z और plus z नजर आ रहा है तो इन दोरों का coefficient सेम है तो इफ आइ सब्ट्राक्ट first equation from the second one I'll get x plus 3y is equal to 40 यह आएगा अभी obvious है कि दो equation और दो variable x और y है तो x और y का तो infinite possibility होगा अभी लास्ट वाले case में अपने को z का unique value मिल गया थे अभी देखते हैं यहां पर जेड का मिलेगा किया अगर जेड का unique value निकालना है it means x और y को eliminate करना है एक साथ simultaneously वह eliminate यहां पर होगा ही नहीं आप देख लो यहां पर इन दोनों को सेम करना है मतलब इसको चार से करना है इसको तीन से multiply करना है आई होप आप कर पाऊगे और ली तो अगर मैं चार से करूंगा तो यह बनेगा 12 और यह बनेगा इसको चार से करूंगा तो यह बनेगा 28 और यह बन जाएगा 30 बन जाएगा वह तो नहीं होने वाला इंस करने पर क्या मिलेगा वह देख लो यह हो जाएगा अपको 12x प्लस आपको 28y प्लस 4z इक्वल तो 400 और यह हो जाएगा अपको 12x X plus 30y and plus आपको 3z इंस इक्वल तो आपको 420 तो माइनस करूंगा माइनस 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 तो यह बन जाएगा »mines 2y and plus z इस इक्वल to –20 तो यह तो य और z में एक नया अपको दो एक नया दो का एक्वेशन अजह बन GMT तो आप सुजोच के लास्कावले केस में आपको जेड का यूनिक वैलू मिल रहा था और एक्स वाई के इन्फिना पॉसिबिलीटी वहां पर एक्स वाई-जेड इसमें से मैं किसी का यूनिक वैलूरे निकाल सकता हूं all of them are going to be infinite possibility तो it's not necessary कि हमेशा एक का value मिली जाएगा वो guarantee नहीं है guys तो इसके लिए generalize मत करो सिर्फ ये बोल सकते हैं guys ऐसे सारे सवालों में कि whenever there are आपको three variables and only two equations are given answer will be infinite solution कहीं कहीं पर x y z में से किसी एक का value मिल जाएगा और बाकी दोरों का infinite possibility होगा और कोई कोई case में जैसा कि इस case में हम लोगों ने देखा इन में से किसी का भी unique solution नहीं मिलेगा वो सारे के infinite possibility होगे तो वो सारे cases अपने को द्यान पर रखना पड़ेगा तो इसी idea पर अभी 3-4 सवाल चेक करेंगे so that की idea आपको emphasize अच्छे से समझ में आजाए कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ तो अभी इस पर आपको करते हैं 2-3 equation वाले सवाल जो की exam में भी उस type के सवाल आए हुए हैं उसके बाद ही आगे बढ़ेगे उसके बाद हुए हुए हैं